हेलो दोस्तों, आप कैसे हो? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे और अच्छे होने चाहिए भाई। तो दोस्तों, इस इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा तीस पचपन ऑडियो board में transistor की वायरिंग कैसे करें। बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगा भाई, नए मैकेनिक इसको बिना स्किप किए हुए देखें। ओके, तो भाई सबसे पहले मैं तीस पचपन के बेस कलेक्टर ईमीटर बता देता हूँ। देखो तीस पचपन का जो ये transistor है मेरे हाथ में, ये तीस पचपन, ठीक है, इसके बेस कलेक्टर ईमीटर बता देता हूँ पहले मैं। तो आप इसको उल्टा पकड़ोगे, ऐसे पकड़ोगे तो देखो नीचे का पोर्शन ज़्यादा रहेगा जो, ओके, नीचे का पोर्शन जो ज़्यादा रहेगा वो साइड नीचे रहेगी, और जो पोर्शन ऊपर का कम है वो साइड ऊपर रखना। तो इस तरीके से सीधा है, ऐसे ऐसे करोगे तो ये उल्टा हो जाएगा। ओके, इसको ऐसे रखना है। तो इस पर आपको पहले मैं बेस कलेक्टर ईमीटर बता देता हूँ मैं, फिर मैं आप, आपको आगे की वायरिंग बताऊंगा। तो इसकी ये जो लेफ्ट वाली लेग है जो, ये होती है बेस और बॉडी होती है कलेक्टर, और राइट वाली ईमीटर। ओके, ये आप ध्यान रखें, तीस पचपन और सैंतीस तिहत्तर transistor में दोनों सेम ही होती है, लेफ्ट वाली बेस बॉडी कलेक्टर और राइट वाली ईमीटर। ओके, तो ये यहाँ से आपको वायर कनेक्ट करनी है। ओके, यहाँ से तीनों वायर कनेक्ट करनी है और वो board में कहाँ लगेंगी मैं बताऊंगा कि इसके बेस कलेक्टर ईमीटर कैसे जाने। ओके, तो भाई वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखना, नहीं तो आप कोई भी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन मिस कर दोगे। तो देखो आपके सामने ये जो दिख रहा है तीस पचपन का ऑडियो board, ये तीस पचपन का ऑडियो board है मेरे हाथ में। तो इसमें देखो आपको transistor लगे हुए दिख रहे हैं, ये बी डी एक सौ उनतालीस और ये बी डी एक सौ चालीस। ओके, ये दो चैनल हैं, ये एक चैनल और ये दूसरा चैनल, तो दोनों में सेम होने वाला है। जो मैं समझा रहा हूँ एक ही चैनल पर आपको बताऊंगा और दूसरे वाले की वायरिंग भी बिल्कुल सेम होगी। ओके, तो देखो मैंने आज जैसे आपको बताया अभी बी डी एक सौ उनतालीस और बी डी एक सौ चालीस transistor ये है, और देखो सेम board ये है, ये board मैं अभी मॉडिफाई कर रहा हूँ। ओके, तो इस board पर ही आपको मैं वायरिंग करना सिखाऊंगा। ओके, तो इस board को हम साइड में रख देते हैं, इस board पर आप जल्दी सीखोगे। ओके, बहुत आसान तरीके से बताऊंगा मैं। तो देखो इस board को हम उल्टा कर लेते हैं पहले, <clears throat> फिर मैं आपको बताऊंगा। देखो बी डी एक सौ उनतालीस transistor ये है, जो ये प्रिंट आपको दिख रही है, और बी डी एक सौ चालीस ये है। तो भाई बी डी एक सौ चालीस जो transistor है उसकी जो सेंटर वाली, मेरा मतलब बीच वाली लेग है, वहाँ से प्रिंट जो ये जा रहा है, जो ये प्रिंट तीस पचपन transistor में बेस रहेगा। मेरा मतलब तीस पचपन transistor की जो लेफ्ट वाली जो लेग है वो बेस है और बॉडी होती है कलेक्टर और राइट वाली ईमीटर। तो बी डी एक सौ चालीस का जो बीच वाला प्रिंट है जो, वो तीस पचपन में बेस में रहेगा। ओके, ध्यान से सुन लेना भाई। ओके, <clears throat> और ये बी डी एक सौ उनतालीस, बी डी एक सौ उनतालीस का जो लेफ़्ट वाला प्रिंट है वो तीस पचपन के ट्रांजिस्टर में बेस में रहेगा। देखो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ मैं, ये बी डी एक सौ उनतालीस जो ट्रांजिस्टर जो लगा हुआ है ये ये बी डी एक सौ उनतालीस है। अगर आप इसको ऐसे पकड़ोगे नंबर आपको दिखने चाहिए तो ये सीधा है। तो इसकी जो लेफ़्ट वाली जो प्रिंट है, जो लेफ़्ट वाली लेग, ये तीस पचपन ट्रांजिस्टर में बेस में रहेगी। आप ध्यान से देखना, मैं बोर्ड को घुमा रहा हूँ, मैं मेरा मतलब पीछे कर रहा हूँ मैं। ये देखो मैंने मार्क भी किया हुआ है, ये ब्लैक स्केच जो मैंने कर रखा है जो मार्क, ये इसकी लेफ़्ट वाली लेग है। ये देखो ये घूमती हुई आई, तो ये वाली जो प्रिंट है ये तीस पचपन के बोर्ड में बेस में रहेगी। ओके, और बीच वाली तो आपको पता ही होगी, अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। बीच वाला जो पॉइंट होता है वो ट्रांजिस्टर की बॉडी में जाता है। ओके, मेरा मतलब कलेक्टर में। और ये तीसरा बच गया, ये तो आपको पता लग ही गया होगा ऑटोमेटिक, ये तो ये, ये हमारा ई मीटर बच गया। ओके, <clears throat> तो जो इसका पांचवा ट्रांजिस्टर है उसकी वायरिंग भी मैं बताऊंगा। ओके, देखो पांचवा ट्रांजिस्टर लगता है इधर, इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। तो भाई मैं एक बात और बता देता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको वायरिंग समझाई थी अभी, तो ये दोनों ट्रांजिस्टर की सेम वायरिंग है एक चैनल की। ओके, यहाँ से मैं बोल रहा हूँ, आप याद रख लेना, बेस कलेक्टर ईमीटर। ओके, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ मैं, base collector emitter, base collector emitter. B D एक सौ चालीस का जो बीच वाला प्रिंट वो बेस, और बी डी एक सौ उनतालीस की जो लेफ्ट वाली लेग का प्रिंट है वो बेस। ओके, तो चलो मैं इसके बारे में बता देता हूँ जो पांचवा ट्रांजिस्टर है। ओके, तो दोस्तों ये जो तीन प्रिंट आपको दिख रहे हैं जो ये पांचवें ट्रांजिस्टर के हैं। और देखो ये जो प्लस पॉइंट जो हमने मार्क किया हुआ है ये प्लस पॉइंट है। ओके, देखो पहले मैं इधर से दिखा देता हूँ मैं। ये देखो डाइवर्ट जो लगे हुए हैं, ये ये जो पट्टी वाला पॉइंट है, जो जो पट्टी वाला सिरा है जो, इसको प्लस पॉइंट बोलते हैं। इधर से प्लस पॉइंट हमारे बोर्ड में एंटर होती है, तो उधर से हमें एक वायर उठानी है, वो तीस पचपन के ट्रांजिस्टर में बेस पर जाएगी, सॉरी कलेक्टर पर जाएगी, मेरा मतलब बॉडी पर। ओके, जो प्लस पॉइंट है, जो डाइवर्ट से जो प्लस पॉइंट हम लेंगे वो तीस पचपन के ट्रांजिस्टर में बॉडी पर जाएगी। ओके, कलेक्टर पर। और देखो ये दोनों प्रिंट बच गए, ये बच गए हमारे बेस के और ई मीटर के। अब इनमें से बेस और ई मीटर पहचानना है तो बहुत अच्छा तरीका बता देता हूँ मैं। देखो इधर एक जीनर डायोड लगा हुआ है जो हमारे ग्राउंड से शॉर्ट है, इधर से आप देख लो पहले, फिर मैं आपको बताता हूँ मैं।
ये देखो जीनर डायोड आपको दिख रहा होगा, ये जो लगा हुआ है ये, तो इसका जो पट्टी वाला पॉइंट है ना, जो जो पट्टी वाला सिरा है जो, उधर से आपको ये एक जो ना वायर उठानी है, वो तीस पचपन ट्रांजिस्टर के बेस पर देनी है। जो जीनर डायोड जो ग्राउंड से शॉर्ट है तो ग्राउंड से वायर कनेक्ट मत करना, जो उसका पट्टी वाला जो सिरा है उधर से वायर करना कनेक्ट और तीस पचपन में बेस पर दे देना। और ये तीसरा वाला हमारा ई मीटर रहेगा। ये हमारे बेस ट्रेबल को लाइन देने के लिए ट्रांजिस्टर होता है, ओके, जो हमारी 24 वोल्ट से 12 वोल्ट के लिए कन्वर्ट करता है। फिर से बता रहा हूँ, जो डायोड से जो प्लस पॉइंट है वो हमारी बॉडी पर जाएगा, मेरा मतलब कलेक्टर पर, और जो जीनर डायोड से पट्टी वाला पॉइंट है जो, वो हमारे ट्रांजिस्टर में बेस पर जाएगा। और ये तीसरा वाला बच गया, ये ई मीटर हो जाएगा, सिंपल, ओके। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करना, अगर आप नए हो मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब करना। तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए ओके, टाटा, बाय बाय।